Hello freinds, हमारा आज का टॉपिक है RISE OF Jacobins Girondins। लेकिन ये कब हुआ? decline of monarchy के बाद। तो हम देखेंगे कि decline of monarchy कैसे हुआ और jacobins और Girondins का राइज कैसे हुआ। तो यह स्टार्टिंग हुआ था decline of monarchy का ओथ ऑफ टेनिस कोर्ट से, जो कि था 6 मई 1789 को। 6 मई एक दिन था, या वह दिन था जिस दिन की तीनों स्टेट जो थे, जो फर्स्ट स्टेट था, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट, इन तीनों स्टेट का अपना अलग अलग मीटिंग रखा गया था। और जो लुई 16 था उसने क्या किया कि सारा जो मीटिंग है कोर्ट का, उसने सारा क्या किया कि एलाइड क्लास के वजह से सस्पेंड कर दिया। उसने क्यों किया? उसने किया क्योंकि जब ये थर्ड स्टेट का जो मीटिंग रखा गया था, जो कि तीनों स्टेट का मीटिंग रखा गया था, तो जो बाकी के दो स्टेट थे वो दोनों क्या थे कि इस बात से बहुत गुस्सा थे कि जो थर्ड स्टेट ने भी मीटिंग रखी है, और इससे बहुत प्रभावित हुए थे ये लोग और लुई 16 भी। इसलिए जो बाकी दो स्टेट थे ऊपर वाले, उन दोनों के कहने पे, इसलिए उन दोनों के सपोर्ट से लुई 16 ने जो उसके कोर्ट की जितनी सभाएं थीं, जितने मीटिंग्स थे, उस सबको उसने क्या किया, उसको सस्पेंड कर दिया। और यह जो डिसीज़न था लुई 16 का, यह एक्सेप्टेबल नहीं था जनरल क्लास को। इसलिए वो लोग 20 जून 1789 को वो लोग टेनिस कोर्ट चले गए। और अब इस बात से लुई 16 बहुत डर गया और उसने डिसाइड किया कि अब हम क्या बुलाएंगे, ज्वाइंट मीटिंग बुलाएंगे, जहाँ पे कि फॉर्मेशन हुआ नेशनल असेंबली का। और जब तीनों स्टेट, जो थर्ड स्टेट था वो बहुत गुस्सा था बाकी दो स्टेट से, और उसे शांत करने के लिए नेशनल असेंबली ने बहुत सारा वर्क किया, जिससे कि थर्ड स्टेट जो है वो क्या हो सके कि खुश हो सके, जिससे कि उसका गुस्सा शांत हो सके। तो उसका वर्क जो है वो थोड़ा इस तरह से है कि उसने किया क्या कि जो लोग थे उनको बेसिक राइट्स मिल गए जन्म के बाद से, और जो चर्च थी उसकी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया गया, और मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण हुआ। और जो बाकी एलाइड क्लास थी, जो कुलीन थे, उनके पास जो स्पेशल राइट्स थे, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा कि जो राजा के दरबारी होते थे उनके पास एक विशेष अधिकार होते थे, विशेष अधिकार पत्र होते थे, जिसपे कि वो क्या कर सकते थे, वो किसी का नाम लिख सकते थे और जिसका भी वो नाम लिख देंगे उसको सज़ा मिल सकती थी। तो ये सारे जो विशेष अधिकार थे वो ख़त्म कर दिए गए। उसके बाद selection of clergy by voting, तो जो बाकी क्लर्जीज थे उनका क्या होने लगा, उनका सिलेक्शन वोटिंग से होने लगा। लेकिन यह जो असेंबली थी बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चली, यह भी डिसॉल्व हो गई 9 जुलाई 1789 को।
और इसके बाद फिर हमारा नेशनल असेंबली जो है वो नेशनल कंस्टिट्यूएंट असेंबली में बदल गई। यह असेंबली जो थी इसको लुई 16 का जो अप्रूवल है वो 1791 को मिला, क्योंकि इस असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण किया था। तो उस कॉन्स्टिट्यूशन को जो अप्रूवल मिला लुई 16 का, वह 1791 में मिला। इसका स्ट्रक्चर इस तरह से था, जो नेशनल असेंबली, जो नेशनल कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी उसमें ऐसे चेयर्स बने थे जिसपे कि राइट साइड, जो राइट साइड थे वो राइट विंगर बैठते थे और लेफ्ट साइड लेफ्ट विंगर बैठते थे। तो जो राइट विंगर थे वो कौन थे? वो लोग थे एलाइट क्लास, जो कि सपोर्टर थे मोनार्की के। और जो लेफ्ट विंगर थे, जो लेफ्ट साइड बैठते थे, वो जनरल क्लास के लोग थे, जो लोग रिवॉल्यूशनर्स थे। और जो रिवॉल्यूशनर्स थे, ये जो लेफ्ट विंगर थे, इनमें भी दो पार्ट थे, जैकोबिन और Girondins. यही जब अलग हुआ तब ये लोग jacobins और Girondins में बट गए थे। उसके बाद फिर यह जो हमारा नेशनल कंस्टिट्यूएंट असेंबली था, यह भी बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चला। इसके काम से भी लोग सेटिस्फाई नहीं हुए, इसलिए इसे भी कुछ समय बाद डिसॉल्व कर दिया गया। और फिर 20 सितंबर 1792 को नेशनल कन्वेंशन का निर्माण हुआ। और यह जो नेशनल कन्वेंशन था यह यूनिवर्सल सफरेज के द्वारा बना हुआ था और 3 साल के लिए यह हुआ था कि हर बार 3 साल के लिए यह जो नेशनल कन्वेंशन इसका निर्माण होता रहेगा। तो यही टाइम था jacobins और Girondins का, जो नेशनल कन्वेंशन है यही टाइम था। इसी वक्त ये लोग बहुत हाईलाइट हुए थे। और 1792 से 1795 जो time period है इसको जैकोबिन ने रूल किया है और इस time period को RIGN of TERROR भी कहा जाता है। अब हम देखेंगे Girondins को कि Girondins कौन थे और वो लोग कैसे हाईलाइट हुए। तो ये लोग जो थे ये नेशनल कन्वेंशन से ही थे, लेकिन इनका कोई सेपरेट पीरियड नहीं रहा है रूल करने का। जैसे कि बाकी लोगों ने रूल किया है, मोनार्की ने रूल किया, उसके बाद jacobins ने रूल किया, तो वैसे कोई time period Girondins का नहीं रहा है, इसलिए हमें कहीं देखने को भी बहुत नहीं मिलता है। फिर Girondins जो थे ये लोग थे तो जनरल क्लास के ही लोग, लेकिन ये वो लोग थे जो कि अदर देन फार्मर और वर्कर थे। जैसे कि हमने देखा होगा कि जो थर्ड स्टेट था उसमें भी कुछ लोग थे जो लोग कि वर्कर और फार्मर नहीं थे, उससे थोड़ा रिच थे, वो लोग थोड़ा एजुकेटेड थे। तो ये जो Girondins हैं ये वही लोग थे जो कि वर्कर या फार्मर नहीं थे। तो ये लोग उन लोगों से पोलाइट थे। जो jacobins वाला ग्रुप है उसमें क्या थे, उसमें ज़्यादा फार्मर और वर्कर हैं, तो इसीलिए ये जो Girondins का ग्रुप है यह पोलाइट है जैकोबिन ग्रुप से, और ज़्यादातर ऐसा सॉल्यूशन चाहता है जो कि शांतिपूर्ण हो।
लेकिन इनके पास परफेक्ट नॉलेज नहीं होता है पॉलिटिक्स का। एज अदर, जैसे कि बाकी जो हैं, बाकी लोग हैं, उन लोगों की आंखें कहाँ पे, क्राउन पे हैं। वो लोग चाहते हैं कि किसी तरह लुई 16 हटे और गद्दी जो है वो मुझे मिल जाए। तो वैसे ही Girondins की आंखें जो हैं वो भी वहीं टिकी हुई थी, क्राउन्स पे ही टिकी हुई थी। वो लोग के पास भी ड्रीम था वो हाईएस्ट रूलिंग पोजीशन पाने का। वो भी चाहते थे कि कोई अपॉर्चुनिटी मिले जिससे कि किंग का जो किंग है उसकी डिसलॉयल्टी को प्रूव किया जाए कंट्री के प्रति और हम उस गद्दी पे जाके बैठ सके। तो इसके लिए तो प्लानिंग चाहिए। तो Girondins ने भी तो कुछ प्लानिंग किया जिससे कि उसने डिसलॉयल्टी को प्रूव करने की कोशिश की। तो उसने पहली कोशिश की कि उसने अनाउंस कर दिया कि वो नोबल्स जो हैं, जो वो एलाइड ग्रुप्स हैं, एलाइड ग्रुप के वो सदस्य, वो लोग जो हैं जो कि यहाँ से भाग गए हैं, और वो क्लर्जी जिन्होंने अभी तक ओथ नहीं ली है, वही लोग मुख्य कारण है यहाँ जो डिस्टर्बेंस चल रही है इसके। इसलिए उन लोगों को यहाँ वापस आ जाना चाहिए जो यहाँ से भाग गए हैं, और जिन्होंने अभी तक ओथ नहीं लिया है उन्हें 1 जनवरी 1792 तक, 1 जनवरी 1792 तक उन्हें ओथ लेना चाहिए। लेकिन लुई 16 के पास था वीटो पावर, तो उसने इस पर वीटो कर दिया कि ऐसा कुछ करना ज़रूरी नहीं है, वो चाहें तो रिटर्न हो, नहीं चाहें तो ना रिटर्न हो, और अगर वो चाहें तो ओथ लें, ना चाहें तो ना लें। और यही तो चाहता था Girondins कि लुई 16 ऐसा करे जिससे कि उसका डिसलॉयल्टी प्रूव हो, और उसने ऐसा किया भी जी, उसने लुई 16 ने ऐसा किया भी जिससे कि डिसलॉयल्टी प्रूव हुई। लेकिन यह बहुत बड़ा कुछ नहीं था जिससे कि राजा को उसके पोजीशन से रिमूव किया जा सके। इसलिए जो Girondins थे उन्होंने अगला कुछ ऐसा करना स्टार्ट किया जिससे कि इसकी कुछ बड़ा हो, जिससे इसकी डिसलॉयल्टी प्रूव हो। तो उसने एंटी ऑस्ट्रिया वाले हरकतें करना शुरू कर दिया। जैसा कि हम देखे हैं या जानते हैं कि ऑस्ट्रिया उस वक्त बहुत ज़्यादा अच्छा मित्र तो नहीं था, तो इसलिए वो क्या था, एक एनिमी जैसे ही बिहेव करता था फ्रांस के प्रति। तो इन लोगों ने, जो Girondins थे, इन लोगों ने एंटी ऑस्ट्रिया हरकतें करनी शुरू कर दी, जो कि बाद में जाकर के वार में बदल गया। और ये Girondins ग्रुप श्योर था कि जब भी ऐसा सिचुएशन आएगा वो लोग उसे हैंडल भी कर लेंगे और जीत भी जाएंगे, जिसके बाद वो रिमूव कर देंगे लुई 16 को। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, सिचुएशन उनके हाथ से बिगड़ती चली गई और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ फ्रांस का उस वक्त इस लड़ाई में। और अंततः इस लड़ाई को हैंडल करना पड़ा jacobins ग्रुप को, Girondins नहीं कर पाया। Girondins सक्सेसफुल तो हो गया लेकिन लुई 16 का डिसलॉयल्टी प्रूव करने में। अब इसके बाद क्या हुआ, जो फ्रांस की जो जनता थी वह बहुत गुस्सा हो गई लुई 16 से। अब उसे क्या करना चाहती थी, पनिश करना चाहती थी।
क्योंकि जो because जो Girondins थे वो सपोर्टर थे कि पीसफुल सॉल्यूशन निकले कुछ, इसलिए वो ये नहीं चाहते थे कि राजा को मार दिया जाए, उसे फांसी पे लटका दिया जाए। वो ये चाहते थे कि ठीक है उसे डिस्प्लेस कर दिया जाए, लेकिन राजा को ज़िंदा छोड़ दिया जाए, उसकी जगह पे नया कोई हो जाए लेकिन उसे ज़िंदा छोड़ दिया जाए। लेकिन जो लोग थे वो बहुत गुस्सा थे, इसलिए वो लोग राजा और रानी दोनों को उन लोगों ने हैंग कर दिया, उन्हें पनिश किया। और इस घटना के बाद वो लोग फिर नाराज़ थे Girondins पे, जो वहाँ की सिटीजन थी वो Girondins पे भी बहुत गुस्सा थी, क्योंकि इनके वजह से ही क्या हुआ था, काफ़ी सारा नुकसान हो चुका था फ्रांस का, इसलिए वो इन लोगों से भी बहुत नाराज़ थी। और दूसरा इसलिए भी क्योंकि ये लोग राजा को छोड़ने की बात कर रहे थे, इसलिए भी जो वहाँ की सिटीजन थी वो बहुत नाराज़ थी और वो चाहती थी कि इन्हें भी पनिश किया जाए, वो इनसे भी काफ़ी गुस्सा थी। तो इनका फेल्योर का रीज़न क्या था, किस वजह से ये लोग डिक्लाइन हो गए? क्योंकि ये जो time period है इसी में इन लोगों का हाईलाइट भी ये लोग इसी में हुए और इसी में इन लोग डिक्लाइन भी हो गए। तो डिक्लाइन होने का रीज़न ये लोग खुद ही थे, इन्होंने खुद ही अपना डिक्लाइन होने का डोर ओपन किया था, क्योंकि इतने सारे मिस्टेक किए इन लोगों ने। ऑस्ट्रिया के साथ क्या किया, वार कर दिया, उसलिए वो लोग लास्टली जब इन लोगों के ऊपर क्या होने लगा, जब सिटीजन्स जो थे वो लोग इन लोगों को ढूंढने लगे, इन लोगों को पनिश करने के लिए, तो फिर ये लोग जा कर के ऑस्ट्रिया के ही लोगों से मिल गए और उनके सैनिकों के सहारे ये लोग या अपने ही कंट्री से क्या करने लगे, वार, एक तरह से वार तो नहीं था लेकिन लड़ने लगे, जिससे कि वो खुद को बचा सकें। तो ये सारी इनकी हरकतें जो थी ये एक तरह से इनके लिए ही डोर ओपन कर रही थी डिक्लाइन होने का, और ज़्यादा मिस्टेक बढ़ रहे थे। उसके बाद डाउटफुल डिसीज़न, किसी भी मोमेंट पे इनका जो डिसीजन था वो क्लियर नहीं होता था, जबकि जब ऐसे टाइम पे डिसीजन क्लियर होने चाहिए, लेकिन ये लोग हमेशा डाउट में रहते थे कि ये होना चाहिए या ये होना चाहिए। और उसके बाद इनके पास बहुत बड़ा ड्रीम तो था कि कंट्री को गवर्न करें, लेकिन इनके पास एबिलिटी नहीं थी कि वो परफॉर्म कर सकें। सो इसलिए इन लोगों का जब jacobins थे इन लोग हो गए एंड। अब हमारा जो नेक्स्ट आएगा टॉपिक वो होगा jacobins का।